अगर आप स्टॉक मार्केट में एक ही स्टॉक में ज्यादा निवेश करेंगे तो हो सकता है आपको नुकसान उठाना पड़े। ट्रेडिंग करते हैं तो 20% से ज्यादा कैपिटल मत डिप्लॉय कीजिए और स्टॉक मार्केट में लॉन्ग टर्म का होराइजन कम से कम 3 साल का होना चाहिए, तभी आप स्टॉक मार्केट में पैसा लगाइए। हम बात कर रहे हैं यहां पर टाटा मोटर्स की, एक बड़ी निवेश की चर्चा हो रही है यहां पर थ्रू ये खबर जो है मंडे को मार्केट में आग लगा देगी। डिमांड बहुत बड़ी से बढ़ रही है और प्रेमजी इन्वेस्टमेंट्स इसमें बड़े लेवल पर निवेश करने की बात कर रहे हैं। आइए खबर का पूरा विश्लेषण करते हैं। सबसे पहले ऑफिशियल खबर की बात करते हैं। तो देखिए, as per the official NSE and BSE website, 3 तारीख को यहां पर एक मीटिंग ऑर्गेनाइज की गई है between Tata Motors for investor meet with Premji investment, और जो बातें वहां पर डिस्कोस की गई हैं they are as per the current position, और साथ ही साथ में क्या स्पेसिफिक प्लान चल रहे हैं, कितना उनका आगे आने वाले समय में लॉन्चेस की बात हो रही है। तो ये सारी बातें डिस्कशन का प्राइमरी मतलब होता है कि आप यहां पर स्पेसिफिकली इंटरेस्टेड हैं इस कंपनी में निवेश करने के लिए। आप देखिए यहां पर दक्षिण भारत और उत्तर भारत में क्या फर्क है। यहां पर टाटा मोटर्स की ऑलरेडी काफी सेंटर्स हैं नॉर्थ सेंटर में, बट सदर्न भारत में उनके कम सेंटर है, इसीलिए कल उन्होंने 70 सेंटर खोले हैं एक ही दिन में। इस तरह से सेल्स बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। जो हाई ग्रोथ एरिया है जहां पर अभी प्रेजेंस नहीं है वहां पर अपनी प्रेजेंस बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। तो ये जो 70 आउटलेट खोले गए हैं ये न्यू फॉरएवर रेंज की पैसेंजर व्हीकल के लिए है, जिसमें इलेक्ट्रिक व्हीकल का भी पुश किया जा रहा है यहां पर। और ये जो स्टेट है कर्नाटका, तमिलनाडु, पौंडीचेरी, तेलंगाना, आंध्र प्रदेश एंड केरला, तो सारे के सारे दक्षिण भारत के राज्यों में इन्होंने किया है। और यहां पर अब ये बढ़कर 272 हो जाएगी और ओवरऑल इंडिया का देखा जाए तो 980 के आसपास इनके यहां पर है, जिसमें से 7 बेंगलोर में, 5 चेन्नई में, हैदराबाद में 4, कोची में 4, इस तरह से एक्सपेंड करके ये लोग अच्छे लेवल पर इंक्रीज कर रहे हैं अपना ग्रोथ। देखिए आगे आने वाला समय वेडिंग सीजन है, तो ये आगे इसमें और भी तेजी से विकास होगा, क्योंकि यहां पर डिमांड इसकी और बढ़ेगी और सप्लाई कम होने की वजह से तो इनको प्रॉफिटेबिलिटी आप यहां पर बढ़नी शुरू होगी, क्योंकि डिमांड बढ़ेगी तो इनको अपॉर्चुनिटी मिलेगी प्राइस बढ़ाने के लिए। ऑलरेडी प्राइस बढ़ा चुके हैं यहां पर, तो मार्जिन यहां पर अच्छे आएंगे। जो इंपैक्ट होगा टेस्ला की खबर के बारे में, देखिए टेस्ला की यहां पर इंपोर्ट ड्यूटी को कम कर दिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, जिसके चलते हुए टाटा मोटर्स के जो अधिकारी हैं वो इतने ज्यादा खुश नहीं है। अब इंपोर्ट ड्यूटीज कम होगी, इसका मतलब क्या है, जो इलेक्ट्रिक व्हीकल सेगमेंट है टाटा मोटर्स का उस पर इंपैक्ट आएगा यहां पर। तो देखिए इसके चलते हुए यहां पर मॉडल 3 जो है इलेक्ट्रिक सेडान जो है यहां पर इंडियन मार्केट में लॉन्च की जाएगी टेस्ला के द्वारा, और ये इंपोर्ट ड्यूटी कट करने की वजह से इसकी वजह से इसका सीधा का सीधा इंपैक्ट जो होगा इसकी नेक्सन वर्जन है उसके ऊपर आएगा यहां पर। तो इस वजह से टाटा ग्रुप्स सरकार से थोड़े से नाराज चल रहे हैं। उन्होंने कहा है कि ये आपके फेमा के अगेंस्ट है और आप यहां पर इसको इस तरह से प्रोत्साहन मत दीजिए। दोस्तों हमारी आपसे उम्मीद ही है कि इस स्टॉक को हमने 80 के लेवल से आपको रिकमेंड किया है जब से अपने चैनल पर बनाए हैं, और हम अभी भी बोल रहे हैं इसका एक भी शेयर मत बेचिए, Protect the business is the motto for Tata group. देखते हैं सरकार कितनी सुनती है। माइक्रो एसयूवी यहां पर इनको एज दे रही है और देखिए डेफिनेटली आगे आने वाले समय में जो नई एसयूवी लॉन्च हो रही है वो it will increase their bottom line. यहां पर प्रोडक्शन रेडी लास्ट मंथ में हो चुकी है इनकी। एच बी एक्स जो पंच व्हीकल है एसयूवी, और ये इस सेगमेंट में काफी अच्छी इनकी सेल्स ड्राइव करेगी माइक्रो सेगमेंट में। चैनल को फाइव जरूर ध्यान रखिए, प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। और देखिए अगर आपको स्टॉक मार्केट में लर्निंग करनी है या फिर रेगुलर इनकम चाहिए तो उसके लिए साथ ही साथ में आपको पोर्टफोलियो का रिव्यू भी कराया जाएगा हमारे द्वारा। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो और हमारे साथ दो हफ्ते के लिए ट्रेड करने को मिलेगा फ्री ऑफ कॉस्ट। आप हमारी ट्रेडिंग कॉस्ट ज्वाइन कर सकते हैं दस हजार रुपए की फीस पर, मेल ड्रॉप कर सकते हैं। अगर इसका चार्ट देखा जाए तो देखिए चार्ट की अगर हम बात करें, एक और खबर यहां पर बताएंगे, इनके तीन की मैनेजरियल पर्सन को चेंज किया है, गिरीश वाघ, पी बी बालाजी और मलॉय कुमार गुप्ता, जिनका कल भी यहां पर उन्होंने जो मैसेज आया है ये मलॉय कुमार गुप्ता जी का ही है, तो इनको चेंज कर दिया है इन्होंने यहां पर नई लेटेस्ट इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंगली। फ्राइडे के दिन 295 करीब वन रुपीज एटी फाइव पैसे पे बढ़ा हुआ है और 41 लाख शेयर की यहां पर डिलीवरी है, तो काफी तकड़ी डिलीवरी उठी है यहां पर फ्राइडे के दिन भी। और भाव दिन भर जिगजैग पैटर्न में रहा है, तीन सौ रुपए के आसपास थोड़ा सा स्ट्रगल करा है, एक बार तीन सौ क्रॉस करेगा तो बहुत जल्दी फिर से ये तीन सौ पचास की तरफ को अग्रिम होगा। बुलिंजर बैंड के मील मिड लेवल पर आ चुका है, यहां से अब अप मोमेंटम पॉसिबल है और बुलिंजर बैंड की विड्थ यहां पर ग्यारह के आसपास है, तो आप चाहें तो अपने पोर्टफोलियो में इसको ऐड कर सकते हैं। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत है। जय हिंद, भारत, बाय गाइस।